Hello friend, welcome back. मैं हूं मानिक पाइक और मेरे साथ कनेक्टेड होने के लिए आपको बहुत शुक्रिया। जैसे आप डिस्कस करेंगे Google ads tutorial in Hindi class में, जहां पर आपको सीखने को मिलेंगे how to create Google call ads. जी हाँ दोस्तों, ये बहुत सारे मेरा स्टूडेंट जो फॉलोअर है और जो मेरा सब्सक्राइबर है, जो मेरा फैमिली का मेंबर है, उन्होंने मुझे क्वेश्चन किया था कि कैसे मेरा बिजनेस के लिए लीड जनरेशन कर सकता हूँ और लीड जनरेशन करने के लिए मेरा पास ज़्यादा से ज़्यादा कॉल आ जाए, ये सारे सेटअप मैं कैसे कर सकता हूँ, और वो भी बिल्कुल गूगल पीपीसी कैंपेन स्टार्ट करके, राइट। तो फ्रेंड, अगर आप गूगल एड्स ट्यूटोरियल क्लास सीखना चाहते हो स्टेप बाय स्टेप, तो मैं आपको सजेशन करूंगा एज पर आप प्लीज मेरा चैनल को फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए, और अभी तक अपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिए, क्योंकि एक professional tutorial class training purpose में यहाँ पर डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर बहुत सारे ट्यूटोरियल क्लास में ऑलरेडी दे चुका हूँ। और आज का जो सीखने के बाद है कि कैसे आप गूगल कॉल एड्स क्रिएट कर सकते हो, राइट। तो फ्रेंड कुछ नहीं, आपको इस, इसके लिए आपको गूगल एड्स एक जो प्रोफाइल है, जो आपको अकाउंट है वो होना चाहिए, और एक गूगल की तरफ से बिल्कुल फ्री मिलता है, राइट। अगर आप ऑलरेडी मेरा वीडियो देख चुके हो तो आपको पता चलेगा कि कैसे आप गूगल एड्स जो प्रोफाइल है या आपको जो अकाउंट है वो कैसे आप यूज कर सकते हो और कैसे कैंपेन क्रिएट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर आपको गूगल कॉल एड्स कैंपेन में आपको जनरेट करना सिखाऊंगा और मैं स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा कि बिकॉज मैं मानता हूँ कि आसान और इजी तरीके से अगर आप सीख जाएंगे तो आई होप आपको बिजनेस को बहुत आगे लेकर जा पाएंगे, राइट। तो फ्रेंड चलिए, आप जानते हो कि यहाँ पर जब भी आप गूगल एड्स ओपन करेंगे तो बाय डिफॉल्ट आपको ऐसे ही होम बटन के एक स्क्रीन देखने को मिलेंगे, और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर जो ऑप्शन मिलेंगे ये ऑप्शन क्लिक करके आपको गूगल कॉल एड्स क्रिएट करना होगा, और वो कैसे करेंगे हम यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सीखते रहेंगे। तो फ्रेंड मैं स्वागत करता हूँ पीपीसी ट्यूटोरियल क्लास में आपको, राइट। तो आप देखिए यहाँ पर एक कैंपेन नाम पर है, ये कैंपेन पे क्लिक करिए। कैंपेन क्लिक करने के बाद आपको एक कैंपेन का जो होम पेज डैशबोर्ड है ये आपको सामने में आ जाएगा, और यहाँ पर आपको प्लस बटन देखने को मिलेंगे। ये क्लिक करने के बाद आपको सामने में न्यू कैंपेन जो है ये आपको सामने में ओपन हो जाएगा, और जब आपको न्यू कैंपेन प्लस जब ओपन हो जाएगा तो आपको सामने में एक ऑप्शन आ जाएगा, इसको हम लोग डैशबोर्ड भी बोल सकते हैं। और ये अलग-अलग टाइप के होते हैं, जैसे for example sales, lead, website traffic, product, app promotion, brand and awareness and reach. तो फ्रेंड आप देखिए कि यहाँ पर साफ डिस्प्ले, शॉपिंग, वीडियो, स्मार्ट, ये सारे चीज आप कर सकते हो। इसके अगर आपको कोई जरूरत नहीं है, बाय डिफॉल्ट आपको जैसे कस्टमाइज करके ये सारी चीज आप करना चाहते हो तो ये भी आप कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस सिर्फ आपको क्रिएट एक कैंपेन विदाउट ए गोल्स ये आपको क्लिक करना होगा, राइट फ्रेंड। और जब भी आप ये क्लिक करेंगे तो मैं आपको सजेशन करूंगा आप सास जो ऐड है ये क्लिक करिए, राइट फ्रेंड। और यहाँ पर आप जब सास एड्स के द्वारा आप कैंपेन क्लिक करेंगे तो आपको सामने में तीनों ऑप्शन आ जाएंगे। For example website visit and phone call. Friend ये google ads ट्यूटोरियल के हिसाब से google ads कैंपेन अगर आप यूज करो तो ये टूल के हिसाब से आप दो बेनिफिट ले सकते हो। फॉर एग्जांपल वेबसाइट का ट्रैफिक और इसके साथ साथ आपको फोन कॉल, राइट। तो आप चाहे तो वेबसाइट का ट्रैफिक भी आप ले सकते हो, उसके साथ साथ आपको जो वेबसाइट की जो कॉल चाहिए सारे चीज तो ये आप कर सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल मेरा जो वेबसाइट है मान के चलिए नेट, जैसे for example net media, right. तो N E M E D I net media dot in, मैंने ये लिख दिया नेट मीडिया डॉट इन। और मेरा जो नंबर है, मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया यहाँ पर सिलेक्ट करना चाहता हूँ। इंडिया के सिलेक्ट करने के बाद आपको जो नंबर है वो आप डाल दीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा नंबर जो है seven double zero three triple five two three eight. Friend मैं बता दूं, अगर आपको बिजनेस रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो इस नंबर से कॉल करके या व्हाट्सएप करके मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं, जो यहाँ पर आप नंबर देख रहे हैं, राइट। आप चाहे तो आपको website promotion, digital marketing, SEO, SMO, PPC, Google ad, website design और डेवलपमेंट के लिए भी मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं। मैं आपको अच्छे से अच्छा बिजनेस प्रोवाइड करके दे दूंगा। तो चलिए फ्रेंड, एक फोन कॉल एड क्रिएट करने के लिए आपने शायद देखा कि आपको कंट्री सिलेक्ट करना होगा। आप जो भी कंट्री में रहते हैं वही कंट्री के आप सिलेक्ट करिए और आपको जो नंबर है वो जरूर आप डाल दीजिए। फॉर एग्जाम्पल के द्वारा आपको एक नंबर एग्जाम्पल के द्वारा दिखाए तो प्लीज आप जीरो भी डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इसमें अगर आपको जीरो नहीं डालेंगे तो कोई प्रॉब्लम या इशू नहीं आया जाएगा, राइट। तो फ्रेंड यहाँ पर आपको मेन जो मेन जो टॉपिक है कंटिन्यू करने का, और जब आप कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने और एक नया डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। फ्रेंड आप देख सकते हो कि आप जब कंटिन्यू बटन दबा दीजिए तो कंटिन्यू बटन दबाने के बाद आप जो एड्स एड कैंपेन क्रिएट करें, ये चाहे तो आप इसमें कुछ भी बाय डिफॉल्ट चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चेंज नहीं करना चाहता हूँ, बस आपका जो कैंपेन नेम है ये है कॉल एड्स, राइट। तो फ्रेंड आप ऐसे मेंशन कर दीजिए कॉल एड्स। अगर आप ये डेट भी आप विश करना चाहते हो कि उसको पास इंफॉर्मेशन रहे तो बस आप ऐसे करके भी आप ये कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आज का डेट के हिसाब से मैं यहाँ पर दे दिया। मैं एक बात बता दूं, ये आप कोई भी आपको जो दिल चाहे आप ये नाम रख सकते हो, राइट राइट फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड मैं यहाँ पर सास नेटवर्क और डिस्प्ले नेटवर्क जो है मैं इंक्लूड कर देता हूँ। मतलब मैं ये सारे जो गूगल के पास और भी सास पार्टनर है मैं वो देखना नहीं चाहता हूँ, सिर्फ ओनली फॉर आपको गूगल सर्च रिजल्ट के अंदर देखना चाहिए। तो फ्रेंड आज का जो डेट है ये डेट के हिसाब से आप डेट चला दीजिए। अगर आपको नहीं चाहते कि मुझे एंड डेट नहीं है, कंटिन्यू चलते रहेगा, तो ये भी कर लीजिए। बस मैं यहाँ तक और कुछ नहीं दिखा रहा हूँ। आपको लोकेशन सिलेक्ट करना है जो ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट इंडिया है, बिकॉज मैं इंडिया से हूँ। अगर आप बाय डिफॉल्ट कोई भी लोकेशन सिलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल पुणे, तो यहाँ पर जब आप पुणे क्लिक करेंगे तो पुणे का ऑप्शन आपको आ जाएगा, पुणे महाराष्ट्र, ये आप भी क्लिक कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको इंडिया के नहीं एक पर्टिकुलर लोकेशन के अंदर आपको एड कैंपेन चला लगेंगे। लोकेशन के और कस्टमाइज करना चाहते हैं तो जो लोग अगर इंटरेस्टेड है आपको लोकेशन के, वो लोकेशन के भी आप दिखा सकते हो। और अगर जो लोग आपको पुणे से बाहर है तो वो भी आप रिजेक्ट कर सकते हो। फ्रेंड यहाँ पर ऑडियंस, ऑडियंस को आप कस्टमाइज कर सकते हैं या बाय डिफॉल्ट। तो चलिए यहाँ पर तो मैंने कीवर्ड की सजेशन करूँ तो आपको बाय डिफॉल्ट जो ऑडियंस है आपको करने की कोई जरूरत ही नहीं है, राइट, बिकॉज एक कीवर्ड के द्वारा आपको ये एड कैंपेन रन होगा। तो फ्रेंड आपको क्या करना होगा, पर डे एक बजट फिक्स करना होगा। पर डे बजट आप चाहे तो थर्टी टू रुपीज करके आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं सजेशन करूंगा कि जब कॉल एड कैंपेन चल रहे हैं तो आप प्लीज फाइव हंड्रेड करके पर डे लगा सकते हैं या टू हंड्रेड करके भी चला सकते हैं या वन हंड्रेड भी कर सकते हो। तो बेहतर से बेहतर अगर आप लीड लेना चाहते हो तो आई होप कि मैं आपको सजेशन करता हूँ आप फाइव हंड्रेड करके भी डिलीवरी में पेमेंट आप दे सकते हो। तो फ्रेंड मैं यहाँ पर दोनों ऑप्शन मिलता है, जैसे स्टैंडर्ड और एक्सेलरेटेड, तो ये रहने दीजिए, स्टैंडर्ड में देता हूँ। और यहाँ पर जो है मैं यहाँ पर क्लिक की वजह से मैं यहाँ पर देना चाहता हूँ, राइट। और मैक्सिमम और मिनिमम जो बजट और क्लिक से मैं यहाँ पर मैं एक फिक्स कर सकता हूँ, ये भी आप बाय डिफॉल्ट क्लिक कर सकते हो। तो फ्रेंड चलिए मेरा जो बजट है ये मैं ट्वेंटी रुपीज करने देना चाहता हूँ। फ्रेंड एक बात मैं आपको बाय डिफॉल्ट बता दूं कि गूगल ऑटोमेटिक जो बाय डिफॉल्ट है वो ले लेता है, ये ऑप्शनल है। अगर आप ये चाहे कि बाय डिफॉल्ट पर क्लिक आप नहीं देना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, आप ये कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं सिर्फ जो बजट फिक्स कर दिया हो तो ये आप यहाँ पर क्लिक करके इसका बजट के ऊपर आप रखिए, इसके ऊपर नहीं जाएगा पर इसके नीचे जो है वो जरूर आप देख पाएंगे, राइट। अगर ये नहीं देंगे तो बाय डिफॉल्ट आपको ऐसे ही रहेगा और ये अगर नहीं देंगे तो कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, ये चलता रहेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर ये क्लिप्स जो है ये लगा देता हूँ और आप देखिए कि कॉल एक्सटेंशन रेडी है और मैं सेव एंड कंटिन्यू करूंगा, राइट। सेव एंड जब कंटिन्यू करूंगा तो दूसरे वाला जो पेज है सेट एड ग्रुप, मुझे एड ग्रुप क्रिएट करना होगा। और एड ग्रुप क्रिएट करने के लिए आपको एड ग्रुप के अंदर आपको एड ग्रुप नेम देना होगा, इसके साथ साथ आपको कीवर्ड चॉइस करना होगा और आपको जो एड है वो लिखने के लिए आपको नेक्स्ट पेज में लेकर जाएंगे। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि ये जो एड चल रहे हैं ये स्टैंडर्ड के लेवल के चल रहे हैं और यहाँ पर जो एड ग्रुप है आप रखिए कि गूगल, सॉरी मैं गूगल नहीं देखना चाहता हूँ, business B U S S business call, right. तो आप बिजनेस कॉल भी दे सकते हैं और इसमें कोई दिक्कत नहीं। आप बिजनेस कॉल देने के बाद आप यहाँ पर लिखिए जैसे फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग, मेरा वेबसाइट के हिसाब से जो कीवर्ड बनता है मैंने एक ही कीवर्ड रखा हो, आप चाहे तो यहाँ पर पाँच सौ दस पंद्रह सोलह कुछ भी रख सकते हैं। फ्रेंड अगर आपको कीवर्ड का नॉलेज नहीं है, फॉर एग्जांपल आप सोच नहीं पाएंगे कि इतना सारे कीवर्ड के हिसाब से मैं कौन सा बेस्ट बेस्ट कीवर्ड ढूंढूं, तो आप प्लीज यहाँ पर मेंशन कर दीजिए। आई होप कि यहाँ पर आपको बहुत सारे रिजल्ट जो है ये मिल जाएंगे बाय डिफॉल्ट। अगर यहाँ पर आप क्लिक करके लेंगे तो यहाँ पर जो कीवर्ड आपको पसंद आ जाते हैं वो कीवर्ड आप जरूर उठा लीजिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा नेट स्लो है तो कोई दिक्कत नहीं, चलो यहाँ पर आ गया।
तो बाय डिजिटल मार्केटिंग कंपनी अगर ये क्लिक करेंगे तो एसईओ डिजिटल मार्केटिंग जैसे for example marketing agency, internet marketing, जो पसंद है, जो पसंद है आप करिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप जितना कीवर्ड आप दे सकते हैं तो दे सकते हैं। फ्रेंड कीवर्ड का जो मैच टाइप है वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, पर मैं आपको सिर्फ एक एड कैंपेन कैसे क्रिएट करते हैं, कॉल एड ये मैं यहाँ पर सिखा रहा हूँ, राइट। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू करना है, राइट। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद आपको एड टाइटल जो है ये आपको लिखना होगा। बाय डिफॉल्ट मैं यहाँ पर फाइनल यूआरएल नेट मीडिया रखना चाहता हूँ, net M E D I A. आप चाहे तो आपका जो बिजनेस का फाइनल यूआरएल है वो जरूर रखिए, राइट। और यहाँ पर आपको जो हेडलाइन है तो ये हेडलाइन आप कुछ भी लिख सकते हैं जो आपको बिजनेस के रिलेवेंट लगता है। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको मैं दे सकता हूँ कि ट्वेंटी परसेंट ऑफ, जैसे फॉर एग्जांपल मैं twenty percent off digital marketing. So friend मैं यहाँ पर लिखा हूँ twenty percent off digital marketing services in Pune, right friend. तो ये मैं दे सकता हूँ और इसका आपको जो है today calls now hurray, right friend. तो चलिए मेरा जो एड कैंपेन है ऑलरेडी आप देख सकते हैं कि कैसे तरीके से आपके एड एड कैंपेन बनेंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप डिस्प्ले जैसे डेस्कटॉप में चलाएंगे तो आपको एड देखने में ऐसा ही मिलेंगे, twenty percent off digital marketing services in Pune today call now hurray offer. तो आप लिमिटेड ऑफर या हुरे ऑफर या ऑफर कॉल नाउ ऐसे कुछ लिख सकते हैं, राइट। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि कोई भी एड कैंपेन चलाने से आपको मिनिमम थर्टी कैरेक्टर थर्टी कैरेक्टर ऐसे करके आप तीन हेडलाइन लिख सकते हो। यहाँ पर जो पार्ट है आप चाहे तो यहाँ पर जो डिजिटल मार्केटिंग है ये भी आप रख सकते हो। फ्रेंड ये भी ऑप्शनल है, अगर आप ये चाहे तो आप दे सकते हो। इसको मैं मेन सजेशन करूंगा कि आप डिजिटल मार्केटिंग जो है वो आप रख सकते हैं, जैसे for example SEO agency, right. तो एसईओ कंपनी, तो मैं ऐसे तरीके से सजेशन नहीं करूंगा बिकॉज आपको जो टाइटल और कीवर्ड है जैसे फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग, तो आप ये डिजिटल कंपनी लिख सकते हैं, जैसे डिजिटल कंपनी, राइट, डिजिटल या आप एसईओ कुछ भी रख सकते हो, तो मन पसंद। तो चलो मुझे मुझे लगता है कि यही ठीक ठाक है, तो मैंने यहाँ पर दिया। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यूआरएल जो है नेट मीडिया डॉट इन और इसके साथ साथ एसईओ कंपनी बाय डिफॉल्ट आपको ये क्लिक होंगे। फ्रेंड यहाँ पर जो क्लिक आप करेंगे तो बाय डिफॉल्ट आपको फाइनल यूआरएल जो है net media dot in dot in के अंदर आपको वेबसाइट की लिंक चला जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है ये डिस्क्रिप्शन आपको थोड़ा सा दिमाग लगाकर आपको चलाना चाहिए। मैं यहाँ पर आपको सजेशन करूंगा कि आप एड कैंपेन चलाने से पहले आप दूसरा जो कंपनी है उसका जरूर आप देखिए, राइट, क्योंकि इसमें क्या होता है आपको एक बेस्ट ऑफ बेस्ट और अच्छा से अच्छा आपको आइडिया मिल जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पर मैं कॉपी करता हूँ। आप जानते हो कि google ads कैंपेन क्रिएट करने के लिए कॉपी करना गलत है, पर मैं आपको बहुत जल्दी और क्विकली मैं दिखाने के लिए मैं यहाँ पर आपको ये कॉपी करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि आपको पूरा बात समझ में आ जाए, राइट। तो फ्रेंड आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक्सपर्ट, तो चलिए मैं ये थोड़ा सा यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर तक दे देता हूँ, राइट, और मैं यहाँ पर देता हूँ। तो चलिए ये भी ज़्यादा हो गया, नेक्स्ट लेवल तो गोल्ड ड्राइवन एंड, और मैंने ये डन कर दिया और आपको जो एड कैंपेन है ये कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड आप देख सकते हो कि आपका एड कैंपेन जो है ये कैंपेन कंप्लीट हो चुका है और आपका एड कैंपेन कंप्लीट होने के बाद आप देखिए आपको जो बिजनेस कॉल है ये बन चुका है, राइट फ्रेंड, और आपका जो एक्सटेंशन और आपका जो एड कॉल वो रेडी है। तो आई होप फ्रेंड के ये जो मैंने आपको एड कैंपेन चलाने के आ, मैंने जो डिटेल्स दिया, ये अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज आप ऐसे ही तरीके से स्टार्ट करके Google Call Ads जनरेट कर सकते हो। ये भी आपको लीड भी कहते हैं, तो आप गूगल लीड्स एड्स भी जनरेट कर सकते हो। Thank you so much friend, आपने इंपॉर्टेंट टाइम मेरा लिए दिया, इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज जरूर लाइक और कमेंट कर देना और सब्सक्राइब तो जरूर करेंगे। आई होप कि वीडियो के अगर कोई भी बुरा लगता है तो प्लीज आप कमेंट करके या डिसलाइक करके भी मुझे अलर्ट कर दीजिए। Thank you so much friend आपने इतना टाइम देने के लिए। चलिए मिलते हैं नए एक वीडियो के साथ, तब तक अब हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।